lateral entry दलितों, आदिवासियों पर हमला। BJP कर रही आरक्षण छीनने की कोशिश। Rahul Gandhi ने बोला हमला। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह, आप सभी का स्वागत है Trigger Newz में। कांग्रेस नेता और लोकसभा में विपक्ष के नेता Rahul Gandhi ने प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार की lateral entry scheme पर सवाल उठाया है। उन्होंने इसे बहुजन समाज के आरक्षण को छीनने वाली प्रक्रिया करार दिया है। साथ ही कहा है कि BJP इसके जरिए संविधान को नष्ट करना चाहती है। केंद्र सरकार की lateral entry scheme को लेकर विपक्ष पूरी तरह से हमलावर नजर आ रहा है। कांग्रेस के अलावा बीएसपी और समाजवादी पार्टी ने भी इसका विरोध किया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर Rahul Gandhi ने सोमवार 19 अगस्त को एक पोस्ट में कहा, lateral entry दलित, ओबीसी और आदिवासियों पर हमला है। BJP का तोड़ मरोड़ पेश किया गया वर्जन संविधान को नष्ट करना और बहुजनों से आरक्षण छीनना चाहता है। केंद्र सरकार ने जब से lateral entry के जरिए सिविल सर्वेंट की भर्ती करने की योजना को सामने रखा है, तब से ही कांग्रेस पूरी तरह से इसे संविधान विरोधी बता रही है। राहुल सरकार की इस पहल को राष्ट्र विरोधी कदम भी करार दे चुके हैं। दरअसल यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने शनिवार 17 अगस्त को विभिन्न मंत्रालयों में ज्वाइंट सेक्रेटरी और डायरेक्टरेट डिप्टी सेक्रेटरी के 45 पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकाला। इसमें से 10 पद ज्वाइंट सेक्रेटरी और 25 डायरेक्टर डिप्टी सेक्रेटरी पद थे। इन पदों पर नियुक्ति कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होनी है और उम्मीदवारों का सिलेक्शन lateral entry के जरिए किया जाएगा। आमतौर पर इस तरह के पदों पर भर्तियां प्रशासनिक सेवा, भारतीय पुलिस सेवा और भारतीय वन सेवा और अन्य ग्रुप ए सेवाओं के अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। हालांकि lateral entry होने की वजह से इन पदों पर अप्लाई करने के लिए यूपीएससी एग्जाम देने की जरूरत नहीं होगी, यानी कि सिर्फ अन्य लोग भी इन पदों पर नियुक्त हो पाएंगे। तो दोस्तों, आप सभी को इस पर क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसी तरीके की और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Trigger Newz को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।